ऑपरेशन कराते थे ना आदमी का बवासीर का तो वो माने हुए थे।
हम्म।
संझिया घाट के दिन हम मान दिए कि हम पाँच साल करेंगे।
हम्म।
और फिर पोता पोती ला मांगे।
कितनी खुशी मिलती है chhath को करने में?
बहुत खुशी मिलता है।
नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। लोक आस्था का महापर्व chhath दुनिया भर में लोकप्रिय है। Bihar, यूपी और झारखंड के लोग जहां कहीं भी रहते हैं chhath करते हैं। कई अन्य राज्यों में भी chhath होने लगे हैं और chhath के समय Bihar में एक अलग सा ही भक्ति में माहौल तैयार हो जाता है। इस महापर्व की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इस पर्व में Bihar में सांप्रदायिक सौहार्द की मिसाल देखने को मिलती है। मुस्लिम समुदाय की महिलाएं भी chhath महापर्व में अपना योगदान देती हैं। बता दें, Muzaffarpur के कालीबाड़ी मोहल्ले में एक ऐसी ही मुस्लिम महिला है जिनका नाम सायरा बेगम है, जो इस बार लगातार आठवें वर्ष chhath महापर्व करेंगी। जी हाँ, ये उनका आठवां वर्ष होगा। पिछले आठ वर्षों से सायरा बेगम जो है वो chhath महापर्व करती हैं और वहीं सायरा खुद ही बताती हैं कि वह chhath महापर्व पूरी शुद्धता के साथ करती हैं और दशहरा खत्म होने के बाद ही घर में लहसुन प्याज का इस्तेमाल भी बंद कर देती हैं। घर में कार्तिक पूर्णिमा के बाद ही लहसुन प्याज का इस्तेमाल शुरू होता है। सायरा ये भी कहती हैं कि chhath puja के खरना के दिन पूरी साफ सफाई से आम की लकड़ी के जलावन से प्रसाद बनाती हैं और प्रसाद बनाने में उनकी बेटियां भी उनकी मदद करती हैं। प्रसाद में ठेकुआ, खजूर बनाती हैं। अर्घ के दिन गाड़ी रिजर्व करके पूरे परिवार के साथ वह तीन पोखरिया किनारे chhath घाट जाती हैं और पूरे विधि विधान के साथ chhath puja करती हैं। सायरा का कहना है कि पहले उनके शौहर की तबीयत हमेशा ही खराब रहती थी, साथ ही उनके बेटे और बहू को बच्चा नहीं हो रहा था। इसके बाद 2015 में उन्होंने छठी मैया से मन्नत मांगी कि अगर उनके शौहर की तबीयत ठीक हो जाएगी और उन्हें पोता पोती होगा तो वह chhath करेंगी। इसके अगले साल ही छठी मैया की कृपा से उनके पति की तबीयत ठीक हो गई, साथ ही उनकी बहू को बच्चा भी हो गया। तब उन्होंने पूरे विधि विधान से chhath का व्रत किया और तब से वह लगातार chhath कर रही हैं। उनका कहना है कि जब तक वह जिंदा रहेंगी तब तक chhath करेंगी।
chhath पर्व को करना?
आठ साल से।
क्या हुआ था कि आपको chhath करना पड़ा?
ऑपरेशन कराते थे ना आदमी का बवासीर का तो वो माने हुए थे।
हम्म।
संझिया घाट के दिन हम मान दिए कि हम पाँच साल करेंगे।
हम्म।
और फिर पोता पोती ला मांगे।
सब पूरा हो गया।
हाँ
उसके बाद से लगातार कर रहे हैं।
हाँ कर
कितनी खुशी मिलती है chhath को करने में?
बहुत खुशी मिलता है।
काफ़ी इंतज़ार भी रहता होगा कि chhath आएगा तो फिर हम करेंगे इसको।
हाँ इंतज़ार न रहती।
छठी मैया के प्रति खूब आस्था।
हाँ बेटा सब रहता है, बेटी सब तीन तीन गो रहती है, तीन गो दामाद रहता है।
सब लोग रहते हैं साथ में।
हाँ अपना चंगरा जाने के लिए आइए है ठेला।
क्या नाम हो गया?
सारा खा।
छठी माँ की महिमा ही कुछ ऐसी है कि जैसे ही chhath महापर्व का नाम लोग सुनते हैं, एक अलग सी भक्ति जो है वो मन में जाग जाती है। और ऐसे में छठी मैया से कहा जाता है कि जो भी मांगो वो पूरा हो जाता है और छठी मैया हर एक मन्नत पूरी करती हैं। ऐसे में हिंदू तो हिंदू बल्कि मुस्लिम भी जो chhath महापर्व है उस त्योहार को मना रहे हैं। और सायरा बेगम की अगर बात की जाए तो पिछले आठ वर्षों से वो chhath महापर्व मनाती हैं और न केवल chhath महापर्व वो अकेले करती हैं बल्कि पूरे परिवार की इसमें उपस्थिति होती है और पूरी शुद्धता के साथ वो पूजा अर्चना करती हैं। ऐसे में वो पूरे परिवार को लेकर के चल रही हैं। उन्होंने मन्नत भी मांगी थी और क्या कुछ उनका कहना था साफ तौर से आप सुन रहे थे। Darsh News में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक करें और हमें Twitter और Instagram पर भी फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।